Hello everyone and welcome to Edutab. दोस्तो हिमाचल प्रदेश Administrative Services का Preliminary Stage का exam 16 October 2022 को conduct किया गया था और अब इस exam की date के बाद देड़ महीने से जाता टाइम गीतने को है और results अभी तख डिक्लेर नहीं होएं इस exam के तो results को delay होने के बाद बहुत सारा aspirants के mind में confusion है कि आगे की strategy किस तरीके की होनी चाहिए और ऐसी हालत में जो सबसे बड़ा खत्रा होता है कि सभी aspirants की तयारी को वो होता है कि हमारी जो preparation है जो हमारी तयारी है वो unguided missile की तरह हो जाती है और unguided missile कहीं भी जाकर के misfire कर सकती है और जाता chances होते हैं कि वो खुद को ही नुकसान पहुचाएगी तो इस छोटी से वीडियो के अंदर मैं आप सपीलों को guide करने वाला हूँ कि अगर preliminary result declare होने में delay हो रहा है तो क्या हमें अब करना चाहिए ठीक है what should be our strategy next first of all to define our strategy हमें ये clear होना चाहिए कि हम as a student as an aspirant for this exam कहां stand करते हैं पहली category उन लोगों के आएगी who are scoring more than 100 तो ये वो aspirants है जो 100% इनको sure होना चाहिए कि अब वो examination clear करेंगे जब भी result declare होगा उनका नाम merit list के अंदर होगा और वो main examination लिखने के लिए जो है उनको invite किया चाहेगा यहाँ पर 100 plus score जो है वो मैं open category के लिए दे रहा हूँ other categories के अगर हम बात करें तो accordingly they will adjust if they are confident that they are getting above the cutoff marks तो automatically बिना कुछ सोचे बिलकुल time बिना waste कि है उनको mains की preparation को throttle पे रखना चाहिए result declare हो रहा है exam postpone हो जाएंगे क्योंकि वो आपकी तयारी को कोई फायदा नहीं करेगा आपका सिर्फ एक काम है कि mains की उपर आपका पूरा focus रहना चाहिए answer writing practice आपकी पूरी तयार रहनी चाहिए optional का revision, optional का जो तयारी है वो आपका बिलकुल to the point रहना चाहिए तो जो भी aspirant बिलकुल 100% sure है कि वो preliminary examination को qualify कर रहे हैं, उनके लिए तो कुछ भी नहीं सोच रहा है, उनके लिए तो बहुत आसान strategy है कि बस mains की तयारी में आप लोग लगे रहिए, ठीक है, फिर कुछ aspirants ऐसे आएंगे, who are 100% sure that they will not be able to clear prelims इसमें वो aspirants भी हैं, जिन्होंने शायद पूरी तयारी किये भी ना इस साल prelims attempt कर दिया था, उन्होंने इसी साल कुछ महिने तयारी की, और just for testing, just ही देखने के लिए कि वो कहां stand करते हैं, उन्होंने exam दे दिया, कुछ essay aspirants भी हो सकते हैं, जो because of some reasons, were not able to perform very good, बहुत अच्छे marks वो शायद score नहीं कर रहे हैं, preliminary examination के अंदर, according to their category, और वो काफी हद तक अभी sure है, कि वो qualify नहीं कर पाएंगे mains exam के लिए, तो essay aspirants को, again result की कोई चिंता नहीं करने चाहिए, उनको फटा-फट अपनी integrated preparation जो mains के और prelims की लगातार वो preparation कर रहे हैं, उनको continue करना है और ये time जो है वो mains की तयारी के लिए सबसे बढ़िया time जो है, उनको मिलने वाला है next year, जब notification आईगी exam की, और prelims की date आईगी, उस time पर आपका focus prelims की उपर जादा हो जाता है तो अभी के समय आप भले ही prelims को qualify नहीं कर रहे हो, आपको mains examination की तयारी करते रहनी चाहिए, आपको answer writing practice अभी start करते मी चाहिए, जो आपको optional subject है, उसका पूरा 100% syllabus cover कर देना चाहिए अभी भले थोड़ा सा जो GS और prelims की preparation है, उसको आप थोड़ा साब back foot पे रखो, लेकिन optional subject, essay writing answer writing, और जो mains के specific subject होते हैं जैसे की world history के components होते हैं, international relations के components होते हैं, cyber security जैसे जो कुछ ऐसे topics होते हैं, जिसनके main questions आते हैं, तो उसको अभी prepare करके रख लो, ताकि next year जब notification आएगी exam की, तो आपको इन subjects की चिंता ना करनी पड़े, और next year प्रिलिम्स के बाद आपका काम जो है, वो बहुत आसान रहे हैं clear, अब दोविधा उन aspirants के लिए है, who are on the borderline 95 के around marks score कर रहे हैं, depending upon their category, अब वो 100% sure नहीं है कि क्या वो mains लिखेंगे या mains नहीं लिखेंगे, तो ऐसे aspirants को भी मैं बता दूँ अकीर, ideal time में mains की preparation करने का, और answer writing practice करने का, result कुछ भी हो, चाहें आप लोग clear हो रहे हो, चाहें आप लोग mains के लिए invite किये जाओगे, या mains लिखने के लिए invite नहीं किये जाओगे, कोई भी outcome निकले इसका, उसके बारे में सोच कर, time waste करना, वो आपके लिए बहुत ज़ादा हानिगारक होने वाला है, अभी आपका सिर्फ एक काम होना चाहिए, to keep the next year in mind, next year की examination को ध्यान में रखो, अगर इस साल qualify करके आपको mains के लिए बुलाये जाता है, तो all well and good, अगर नहीं भी बुलाये जाता है तो at least next year के लिए you are well prepared और अगर इस साल, cut off थोड़ा सा उपर नीचे हुई and you are able to qualify for the mains examination but still आप तयारी नहीं कर रहे थे यह सोच के की result कैसा आएगा, I am not really sure, तो वो बहुत ज़ादा नुकसान करेगा आपको, right, and these aspirants who have been preparing for a long time उनको edge मिल जाएगा mains examination के उपर तो लबे-लुबाब क्या है, लबे-लुबाब यह है कि इस time पर आप सभी का focus जो है, mains की तरफ होना चाहिए, 100% focus जन aspirants का mains clear होना है, उनका 100% focus होगा, वो aspirants जो sure है कि mains इस बार तो नहीं लिख पाएंगे अगले साल लिखने की पूरी तयारी करनिया में उनको अपने mains specific topics जो है, अभी prepare कर लेने चाहिए, cover कर लेने चाहिए, अगर अभी तक उन्हों नहीं किये हैं, और इसके साथ prelims की तयारी, current affairs पढ़ना हो गया, आपकी जो GS के subjects होते हैं, history, quality, geography, economy, हिमाचल जी के, इसको cover करना side by side आप लोग चालू रखे, और जो aspirants अभी confused हैं कि क्या आप वो cut off clear करेंगे या नहीं करेंगे उनके लिए मेरी suggestion यही है, कि आप next year को ही target करके वहले, अपना mains answer writing और mains की preparation जाली रखो, अगर इस साल आप clear हो जाते हो, अगर exam postpone हो जाता है, तो आपको यह लिए तो बहुत वाइदे की बात है, exam postpone नहीं भी होता है, और timely schedule के साफ़ से अगर exam conduct हो जाता है, आप लोगों की mains की तहरी लगाता चलते रहने चाहिए, ठीक है, so don't believe in any of the rumors, first of all, अलग-अलग जगों से आपको rumors सुनने को मिलेंगे, कि result कब आने वाला है, result कब तक आएगा, mains का exam postpone होगा या नहीं होगा, जब तक official source से आपको information नहीं मिल जाती, तो अपने आसपास की libraries, अपने आसपास की coaching institutions, अपने दोस्तों, अपने contacts, उनकी बातों में आ करके अपने आपको unfocus करने का कोई भी फायदा आपको नहीं होगा, अपनी preparation को focus में रखिए, goal पर पूरा आपका focus रहना चाहिए हमेशा, क्योंकि एक बार जो time आपका waste हो गया, इन सब चीजों को सोचने में, rumors को सही है, अकलत है, find out करने में, जितना time आप waste करोगे, वो सारा time आपका कभी वापस नहीं आएगा, precious time है आपका, जो यहाँ पर waste हो रहा है, यह time अगर आप अपनी preparation में लगाते हो, तो बहुत ज़दा आपको फायदा करता है, right, So, इसके साथ ही, जाते जाते, I will again remind you, for any of those aspirants, who want to make the best utilization of the time that you are getting, उसमें आप अपना आरा मेंस का crash course, या मेंस की test series that we are offering you in very affordable prices, उसको आप लोग सबस्राइब कर सकते हैं, अगर आप edu tab की नहीं, तो किसी और institute की at least, एक मेंस test series जरूर लिखे, चाहें आप इस बार मेंस दिख रहे हो, क्योंकि यह जो answer writing practice का initiation आपका होने वाला है, यह बहुत मदद करेगा, यही decide करेगा कि क्या आप HPS exam को finally clear करते हो, या clear नहीं कर पाओगे, ठीक है, so if you want, you can go for these test series और crash course specifically for the means examination of 2022, otherwise अगर आप 2023 की comprehensive त्यारी करना चाहते हो, तो we have launched the comprehensive course for 2023 also, यह course जो है, वो 2023 December end तक valid है, और इसके अंदर आपको videos, notes and test series for prelims and means, मतलब A to Z needs, जो आपकी HPS exam के लिए है, वो यहाँ पर आपको available हो जाती है, description box के अंदर मैंने link दे दिया, इस course का, उसको जाकर कि आप starter pack में, free of cost, demo lectures देख सकते हो, demo notes देख सकते हो, वहाँ पर decide कर सकते हो, कि whether this course is going to be beneficial for you or not, right So this is all from my side, I hope you like this video, please do not be, you know, distracted by any of the rumors, please do not waste your time in any of the other things except for your preparation for HPS exam, पढ़ते रहो, बढ़ते रहो, जाहिन जाए बारत